Baingankisabzi तो आपने कई तरह की खाई होंगी। आज हम बिल्कुल नए तरीके से बैंगन की ऐसी सब्ज़ी बनाएंगे जो बहुत टेस्टी बनेगी और इसे हम प्रेशर कुकर में बनाएंगे और सिर्फ एक ही सीटी में बनाकर इस टेस्टी सब्ज़ी को हम तैयार करेंगे। वीडियो अगर पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो बैंगन की टेस्टी सब्ज़ी बनाने के लिए यहाँ हमने 250 ग्राम बैंगन लिए हैं और बैंगन को हमने अच्छी तरह से वॉश कर कर लिया है और इस तरह से बीच में हमें कट्स लगा देने हैं। इससे क्या होगा, अगर बैंगन ख़राब भी होंगे ना तो वो आपको दिख जाएंगे। तो इस तरह से हमें बैंगन में कट्स लगा के रख लेना है। और प्रेशर कुकर में अब हम लेंगे सिर्फ एक चम्मच ऑयल और जैसे ही ऑयल हमारा गर्म हो जाता है तो हमें बैंगन को इसमें डालकर फ्राई कर लेना है। आप बैंगन को बिना फ्राई करे भी बना सकते हैं, लेकिन अगर फ्राई कर कर लेंगे तो बैंगन काफ़ी टेस्टी बनेंगे। तो गैस की फ्लेम मीडियम हाई रखते हुए उलट पलट करते हुए हम बैंगन को फ्राई कर लेंगे। जब तक इसमें अच्छा सा कलर नहीं आ जाता है तो हमें इन्हें पलटते हुए फ्राई कर लेना है। तो यहाँ बैंगन में अच्छा सा कलर आ गया है। तो जब इस तरह से कलर आ जाता है तो हमें बैंगन को निकाल लेना है और इससे ज़्यादा कलर आप डार्क मत करिएगा, बस इतना ही कलर हो जाने पर आपको निकाल लेना है। तो यहाँ सारे बैंगन हमने निकाल लिए हैं। अब उसी ऑयल में एक चम्मच और ऑयल डालेंगे और जैसे ही हमारा ऑयल गर्म हो जाता है तो हमने हाफ टी स्पून ज़ीरा लिया है, एक तेज़पत्ता लिया है, एक बड़ी इलायची ली है, इसे डालकर थोड़ा सा चटकने देंगे। और फिर इसमें हमें डालना है एक बड़े साइज़ की प्याज को हमने रफली चॉप कर कर लिया है, इसे डाल देंगे। इसको हमें सिर्फ फ्राई करना है, इसका कलर हमें डार्क नहीं करना है, सिर्फ प्याज को हमें सॉफ्ट होने तक ही पका लेना है। तो यहाँ गैस की फ्लेम हमने मीडियम हाई रखी हुई है, मीडियम हाई फ्लेम पर ही प्याज को हमें सॉफ्ट होने तक पका लेना है। तो यहाँ आप देख सकते हैं प्याज का कलर सिर्फ हमें इतना ही रखना है, बहुत ज़्यादा डार्क नहीं करना है, सिर्फ सॉफ्ट होने तक ही हमने प्याज को पका लिया है। अब इसमें एक चम्मच जिंजर गार्लिक का पेस्ट डाल देंगे और इसे मिला लेंगे हम प्याज में ही। हम एक मिनट तक जिंजर गार्लिक के पेस्ट को प्याज के साथ में ही पका लेंगे और जैसे ही एक मिनट हो जाता है हम इसमें डालेंगे दो मीडियम साइज़ के टमाटर, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे।
फिर हमें इसमें डालना है आधा चम्मच धनिया पाउडर और आधा ही चम्मच हम इसमें लेंगे लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा डालेंगे ज़ीरा पाउडर और थोड़ा ही हम इसमें डालेंगे गरम मसाला पाउडर। थोड़ी सी यहाँ हम डालेंगे बारीक कुटी हुई सौंफ, आप सौंफ का पाउडर भी इसमें डाल सकते हैं, टेस्ट अच्छा आता है इससे। हमें इसमें अब और कुछ नहीं डालना है, सारे मसाले हमने डाल दिए हैं। अब अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे और गैस की फ्लेम हमने मीडियम हाई रखी है और सारी चीज़ें जब मिक्स हो जाती हैं तो अब इसमें हमें डाल देने हैं बैंगन जो हमने फ्राई कर कर रखे हैं।
और बैंगन डालने के बाद हम इसमें बिल्कुल थोड़ा सा ही पानी डालेंगे, क्योंकि हम इसमें ग्रेवी नहीं बनाएंगे, भुने हुए ही बैंगन हम बनाने वाले हैं। बिल्कुल थोड़ा ही पानी रखेंगे इसमें। तो बैंगन को हम चम्मच की हेल्प से ग्रेवी में मिला देंगे। जब इसमें हम एक विसिल देंगे ना तो ये खुद ही ग्रेवी में अच्छी तरह से मिक्स हो जाएंगे। तो प्रेशर कुकर की लीड हमें लगा देना है और लीड लगाकर हम इसमें सिर्फ एक ही विसिल्स आने देंगे। और जैसे ही इसमें एक विसिल्स आ जाती है तो हम प्रेशर कुकर की लीड हटाकर चेक कर लेंगे। तो बैंगन हमारे बहुत ही अच्छी तरह से गल चुके हैं, सॉफ्ट हो गए हैं। अब इसको हम दो मिनट तक और पकाएंगे। गैस की फ्लेम को हम ऑन कर देंगे और दो मिनट तक हम और भून लेंगे। और जो हमने तेज़पत्ता डाला था इसे हम अलग कर देंगे। अब दो मिनट बाद ही आप देख सकते हैं इसमें ऑयल दिखाई देने लग गया है। अब हम धनिया पत्ती इसमें डाल देंगे और मिला लेंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं कितने अच्छे हमारे भुने हुए बैंगन बनकर तैयार हुए हैं, बहुत ही अच्छे बनकर तैयार हुए हैं। और इस तरह की Baingankisabzi बहुत ही टेस्टी बनती है और बहुत ही ईजिली बन जाती है। अगर आप इसमें ग्रेवी करना चाहते हो तो थोड़ा सा इसमें आप पानी डाल सकते हैं ग्रेवी के लिए। तो मैं तो यहाँ इसमें ग्रेवी नहीं करने वाली हूँ, हम इसे इसी तरह से ही भुने हुए बैंगन की ही सब्ज़ी रखेंगे। इस तरह की सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनती है। यहाँ आप एक एक बैंगन देख सकते हैं कितना अच्छा बना है और बहुत ही अच्छे हमारे बैंगन पककर सॉफ्ट हो गए हैं, बहुत ही अच्छी तरह से बने और इसे बनाने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है। वैसे तो बैंगन को बनाना बहुत ही आसान होता है, बहुत ही जल्दी ये पक जाते हैं, लेकिन अगर आप मेरे बताए हुए तरीके से इस तरह से प्रेशर कुकर में इस Baingankisabzi को बनाते हैं ना तो बहुत ही टेस्टी बनेगी और बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाती है। और इस टेस्टी मज़ेदार सी सब्ज़ी को आप दस मिनट में बनाकर एंजॉय कर लेंगे।
तो इस तरह की मज़ेदार सी Tasty baingan ki sabzi आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें, फैमिली और फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर करें और कमेंट में ज़रूर बताएं आपको मेरी Baingankisabzi की रेसिपी कैसी लगी।